दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे 36 गर राज्य में इस्तित एक बहुत ही खोपसूरत जिला बलरामपूर के बारे में तो मेरे दोस्तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखना क्योंकि बलरामपूर जिले की कई ऐसी अनसुनी बाते हैं जिसे आप सायाध ही जानते होंगे तो चलिए देर न करते हुए फिर चलते हैं बलरामपूर की सांदार शफर पी बलरामपूर रामानुजगंज 36 गड़ राज्य के सरगुजा संभाग में इस्थेत एक महत्वपूर एतिहासिक जिला है जो अपने कई मुल्यवान संसाधन और अपने खोबसूरत दर्शन्य इस्थलों के कारण पूरे 36 गड़ में जाना जाता है वहीं बलरामपूर जिले को एक जनवरी संदो हजार बारा में सरगुजा जिले से विभाजित कर एक नया जिला बनाया गया था जिसे 636 गाउं, 415 ग्राम पंचायत, 6 ब्लॉक और 8 तहशीलों में बाटा गया है वहीं तहशीलों में संकरगर तहशील, रामचंदरपूर तहशील, कुस्मी तहशील, बलरामपूर तहशील, रामणूजगंस तहशील, सामरी तहशील, राजपूर तहशील और वाडरफ नगर तहशील सामिल है बलरामपूर जिले में इस्थित है राज्य का सबसे प्रशिद्ध ताता पानी जहां प्राकृतिक रूप से गरम पानी निगलता है और यहीं पर मनाया जाता है जिले की सबसे प्रशिद्ध ताता पानी महत्सव जहां दूर दूर से लोग इस महत्सव की आनन लेने आते हैं इसके अलावा बलरामपूर जिला च्छतिसगर राज्य का सबसे जादा ग्रामिड अबादी वाला जिला भी है जहां 95% लोग गाहों में रहना पसंद करते हैं वहीं बलरामपूर जिले को आदी वाशियों का गड़ भी कहा जाता है क्योंकि जिले की कुल अबादी में 65% से भी अधिक के निवासी आदी वासी है इसके अलावा बलरामपूर जिले की सबसे प्रशिद प्रंतात्रिक इस धल डीपाडी है वहीं बलरामपूर जिले की रामचंदरपूर तहशील 36 गड़ के उत्री हिश्य का सबसे अंतिम तहशील है जो राज्य की उपरी हिश्य में इस्थित है और इसी तहसिल में इस्थित है सुंदरी ग्राम जो राज्य की सबसे उपरी हिश्य का सबसे आखरी गाउं है इतना ही नहीं दोस्तो पलरामपूर जीले की सामरी तहसिल में इस्थित है 36 गर राज्य का सबसे उंचा परवर जिसे हम गौरलाटा के नाम से जानते हैं इसके अलावा सरगुजा संभाग का दूसरा सबसे बड़ा अभ्यारण बलरामपूर जिले में ही इस्तित है जिसे हम सेमर्शोत अभ्यारण के नाम से जानते है वहीं सरगुजा संभाग का दूसरा स्रिमला बलरामपूर जिले की कुस्मी को कहा जाता है जो जिले की सबसे ठंड़ा इस्थान है इसके अलावा बलरामपूर जिले में उराव, कोरवा, पांडो, कोरखु और खरिया जनजाती के लोग निवास करते हैं आँपी बलरामपूर रामनोज जिले की प्रसासनिक मुख्याल है बलरामपूर शहर में इस्थित है बलरामपूर जिले की छेतर फल की बात करे तो तकरीवन ये जिला 3457 वर्ग किलोमिटर की छेतर में फैला हुआ है जहां की वर्तमान समय में जनसंख्या आठ लाग के करीब है जिसमें से 87 परतिसत हिंदू, 5 परतिसत मुसलमान, 4 परतिसत इसाई और बांकी 4 परतिसत अन्य समुदाय के लोग है वहीं इस जिले की कुल अबादी में परती एक हजार कुरूशों पर 973 महिलाए है और यहां की परतिक अबादी, 2 सपरति वर्ग किलोमीटर पर रहती है बलरामपूर जिले की 5 परतिसत अबादी ही, शहरों में निमास करती है और 95 परतिसत अबादी, गाउं में रहकर अपनी जीवनियापन करती है बलरामपूर जिले की अर्थ विवस्त था मुख्य रूप से खेती की सानी और कुछ महत्वपुन उद्योगों पर अधारित है वहीं बलरामपूर चत्तिसगर राज्य की राज़दानी नया रायपूर्शी लगभग 420 किलोमिटर की दूरी पर है और संभाद मुक्याले अंविका पूर्शी लगभग 84 किलोमिटर की दूरी पर है बलरामपूर जीले में चलने वाली गाड़ियों की वाहन कोट सीजी 10 है वहीं बलरामपूर जीले से च्छय प्रमूप नदिया बहती है रिहान नदी, महान नदी, कनहार नदी, सिंदूर नदी, चनान नदी और मोरन नदी इसके अलावा बलरामपुर जीला सिक्षा के दृष्टी से आज के समय में काफी पिछड़ा हुआ है जहां की कुल साक्षारता दर 55% ही है और यहां की सिक्षा संस्थानों को देखे तूर कॉलेज राजपूर यहां लारंग साई कॉलेज जैसे कई और अन्य सिक्षा संस्थान बलरामपुर जीले में इस्थित है बलरामपुर जीले में बोले जाने वाली प्रमूब भासाएं सर्गुजिया, हिंदी, चत्तिस गढ़ी, कुरूप, साद्री यहां अन्या है वहीं बलरामपूर अपने सडक मार्ग के जरिये, चत्तिस गढ़, उत्तर प्रदेश, जारखन यहां मद्ध प्रदेश, राज्य के कई बड़े शहरों से सीधे जुड़े हुए है जहां से आप वर्स या प्राइवेट गाड़ियों के जरिये बलरामपूर असानी से पहुँच जाएंगे वहीं बनरामपूर जिले की प्रेटा की स्थलों की बात की जाये तो, यहां पर कई खोब सुरत प्राचेन प्रेटा की स्थले देखने को मिलता है जिन में सिमर सोत अभ्यारन, कोठली जल परपात, ताता पानी, पवई जल परपात, डीपाडी, अरजूनगर, वन वाटीका, पहारी मंदीद, और पल्टन घाट, बलरामपूर जिले की प्रमूग देखे जाने वाला इस्थान है तो मेरे दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताना, और अच्छा लगा हो तो, प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, और चैनल को सस्क्राइब जरूर करना आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जैहीन जैभारा